Welcome viewers, बहुत बहुत स्वागत है आप लोग का मेरे यूट्यूब चैनल New Knowledge में। और आज हम बात करेंगे VODAFONE IDEA के बारे में। सबसे पहले दोस्तों ये Disclaimer है और फटाफट बात करते हैं। एक न्यूज़ आ रही है, अपडेट निकल के आ रही है वोडाफोन से रिलेटेड। सो मुझे लगता है इस न्यूज़ के बाद थोड़ा सा इस पर्टिकुलर stock या शेयर के अंदर हमें तेज़ी देखने को मिल सकती है। सो जो लोग नए हैं उनसे कहूँगा लेटेस्ट अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। फटाफट देखते हैं क्या अपडेट है। और जैसे कि VODAFONE IDEA लगातार हाथ पैर मार रहा है दोस्तों, किसी तरह भी वो चाहता है कि कंपनी ऑपरेटिंग Profit बन सके, इसके अंदर बढ़ सके। और एक क्यू थ्री वाली जो बैलेंस शीट है, Profit एंड लॉस है, उस पर बहुत कुछ निर्भर करता है। लगातार ये अपने प्लान्स और अपडेट या ये सब करते जा रहा है दोस्तों, अट्रैक्ट करने के लिए, कस्टमर डाटाबेस बढ़ाने के लिए, इंटरप्राइजेज में भी फोकस कर रहा है, फार्मर के लिए भी से रिलेटेड भी न्यूज़ आई थी दोस्तों। सो कोशिश में कोई कमी नहीं है, हंड्रेड परसेंट नंबर है कोशिश के, बट वो कितनी सक्सेस होती है सब कुछ आउटपुट पे डिपेंड करता है। और जैसे कि हमारे पास लगातार न्यूज़ है, कभी फैमिली प्लान आ गया, कभी कुछ प्लान, कभी सस्ता प्लान, कभी ये वो, मीन्स कह सकते हो डायरेक्शन पॉजिटिव है। और उसी वजह से दोस्तों जब तक ये इसकी बैलेंस शीट वगैरह मजबूत नहीं होती तो ये न्यूज़ बेस्ड stock ही रहेगा और ये अकॉर्डिंगली अप डाउन मूव करेगा। सो जैसे कि इसमें नेगेटिव न्यूज़ आई थी, मैंने शेयर की थी ऑन टाइम, सो अकॉर्डिंगली इसमें थोड़ा प्रेशर भी देखने को मिला। सो जब तक इसकी बैलेंस शीट मजबूत नहीं होती है तब तक ये ऐसे ही मूव करेगा। और जैसे कि ये पॉजिटिव न्यूज़ आई है इससे रिलेटेड, तो मुझे चांसेस पूरे हाई प्रोबेबिलिटी लगती है कि इससे थोड़ा सा शेयर के अंदर एक अप मूव देखने को मिल सकता है, जो कि हमें लास्ट ट्रेडिंग सेशन में भी देखने को मिला था based on positive news. So इसने फिर दोबारा से नोकिया के साथ एक और ख़बर निकल के आ रही है कि वायरलेस नेटवर्क से रिलेटेड। सो दोस्तों ये जो काम कर रहे हैं इंटरप्राइजेज के साथ, इसके अंदर यह है कि ये जो इंटरप्राइजेज है उनको सिक्योरिटी और जो ऑपरेटिंग कॉस्ट है उसको रिड्यूस करने का प्लान है। मीन्स कह सकते हो कि ये अच्छा मूव है और अगर ग्राउंड लेवल पे सक्सेस होता है तो जाहिर सी बात है VODAFONE IDEA के लिए बहुत बेहतर होगा। और थोड़ा सा आज का देख लेते हैं दोस्तों, सेल और बाय का वॉल्यूम देखा जाए तो सेल की क्वांटिटी ज़्यादा लगी हुई है, हालांकि इसने आज अपना दस रुपये का लेवल जो है पार किया, हाउएवर फिर ये डाउन पे आ गया है दस से नीचे। बट इस न्यूज़ के बाद जैसी ये न्यूज़ सर्कुलेट होगी मेरे हिसाब से आज इसका इम्पैक्ट दिखेगा या कल दिखेगा। सो एक अच्छा खासा अप मूव देखने को मिल सकता है पाँच से छः परसेंट का। सो जो भी मेरे साथ जुड़ा है उसको पता होगा कि चांसेस पूरे हाई हैं दोस्तों कि न्यूज़ बेस्ड ही भागता है लगातार। और जहाँ तक बात करें चार्ट पैटर्न की, तो दोस्तों देखा जाए तो अभी तक ये कह सकते हो कि एम ए सी डी की दोनों लाइनें आपस में मिली हुई हैं, तो कभी भी अप या डाउन मूव आ सकता है। और जो आर एस आई ये फिफ्टी फोर में है, मिडिल में है दोस्तों।
और जो ये रेड कलर की लाइन है दोस्तों, ये है फिफ्टी डेज़ का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज। सो इससे अभी ऊपर है और इसका प्राइस नाइन थर्टी सेवन है। अगर इससे नीचे क्लोजिंग देता है तो सोचनीय विषय होगा। सो अभी तो इससे ऊपर है और दस भी पार कर रहा है और पॉजिटिव न्यूज़ भी है, तो लगता नहीं कि इससे नीचे जाएगा। होप आपको अपडेट समझ में आएगा। मैं कभी बाय और सेल के लिए रिकमेंड नहीं करता हूँ, मैं प्रोबेबिलिटी बताता हूँ जिससे आप लोग कुछ सीख सको कि क्या मार्केट में ट्रेंड चल रहा है, उसको पकड़ सको। सो अगर वीडियो थोड़ा सा भी समझ में आया हो, थोड़ा सा भी दिमाग में बात फिट हो रही हो, तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।